हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स जैसे जैसे गर्मी का मौसम बढ़ता जा रहा है, इस तपती हुई गर्मी में हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है एनर्जी की। तो आज मैं आपके लिए एनर्जी से भरपूर बहुत ही हेल्दी टेस्टी शरबत लेके आई हूँ। और ये शरबत इतना हेल्दी टेस्टी है, इससे आपकी एनर्जी बढ़ेगी, आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी और ये शरबत बच्चों से लेके बड़ों सबको बहुत पसंद आने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की ये हेल्दी टेस्टी शरबत की रेसिपी को। तो आज का शरबत बनाने के लिए पहले हम डाल देंगे पैन में पानी। तो मैंने यहाँ पे लिया है एक लीटर पानी। जितना आपको शरबत बनाना उतना पानी आप ले लीजिएगा। पानी डालने के बाद में शरबत को मीठा करने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है चार चम्मच चीनी। अगर नाप से कहें वन थर्ड कप चीनी है। चीनी अभी हम थोड़ा कम ही ऐड करेंगे क्योंकि इसमें कुछ और भी ऐड करेंगे ताकि शरबत एकदम अच्छे से मीठा हो जाएगा। चीनी आप कम ऐड करिएगा इस टाइम पे। अब शरबत को बहुत ही हेल्दी टेस्टी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं थोड़े से केसर के धागे यानी सेफ्रॉन। इससे हमारा शरबत बहुत ही हेल्दी और टेस्टी बन जाएगा। सेफ्रॉन हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। साथ में मैंने यहाँ पे लिए हैं दो गुलाब की पंखुड़ियाँ। इसको मैंने अच्छे से धो के साफ़ कर लिया है। इससे शरबत में बहुत अच्छा अरोमा आएगा, फ्लेवर आएगा और शरबत बहुत बहुत हेल्दी हो जाएगा। अब सभी चीज़ों को हम गैस ऑन करने के बाद में अच्छे से मिला देंगे ताकि सभी चीज़ें पानी में अच्छे से उबल जाएँ। उसके बाद हम इसको और पकाएँगे मीडियम फ्लेम पे। तो पहले इसको हम अच्छे से मिला देंगे, फिर हाई फ्लेम पे इसको हमें बॉईल करना है। और यहाँ पे देखिए जो पानी है उसको हाई फ्लेम पे मैंने बॉईल कर दिया है। पानी में उबालना शुरू हो गया है। जैसे जैसे पानी में उबाल आएगा, जो केसर का फ्लेवर है, कलर है और जो हमने गुलाब की पंखुड़ी डाली उसका जो फ्लेवर है, कलर है, पानी में देखिए कितने अच्छे से आना शुरू हो गया है। अब हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसको हम चार से पाँच मिनट के लिए और पकाएँगे ताकि सारे जो फ्लेवर्स हैं वो पानी में अच्छे से आ जाएँ और हमको अच्छा सा फ़ायदा मिले इसका। और यहाँ पे सभी चीज़ों को पानी के साथ में बॉईल होते हुए लगभग चार से पाँच मिनट हो गए हैं और अभी देख सकते हैं आप पानी में कितना अच्छा कलर आ गया है। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, मेरे पूरे किचन में रोज़ की केसर की बहुत ही फ्रेगरेंस आ रही है, बहुत बहुत अच्छा लग रहा है, कुछ लग रहा अच्छा बन रहा है। तो यहाँ पे इतना पकाने के बाद में अब हम गैस को बंद कर देंगे। चार से पाँच मिनट पका लिया मैंने। गैस को बंद करने के बाद में इसको हम छोड़ देंगे प्लेटफॉर्म पे ठंडा होने के लिए। उसके बाद इसको रख देंगे हम फ्रिज में चिल्ड होने के लिए। और जब तक ठंडा हो रहा है, हम तैयार कर लेते हैं शरबत को बहुत ही हेल्दी बनाने के लिए एक बहुत ही ख़ास तरीके का सिरप यानी कंसनट्रेट, जिसका नाम है खसखस का कंसनट्रेट। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं दो बड़े चम्मच खसखस यानी पॉपी सीड। इसको मैंने पूरी रात के लिए पानी में सोख कर लिया था ताकि अच्छे से फूल जाए। तो अब हम क्या करेंगे, सारे पॉपी सीड को मिक्सी जार में डाल देंगे ग्राइंड करने के लिए। छोटा जार लेंगे क्योंकि जो पॉपी सीड है बहुत ही कम क्वांटिटी में है तो अच्छे से पिस जाएगा ये। तो यहाँ पे सारे खसखस यानी पॉपी सीड को जार में डालने के बाद में अब इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा पानी और इसका एकदम फाइन सा पेस्ट बना लेंगे।
पानी डालने के बाद में इसको हम कवर कर देंगे और एकदम फाइन पेस्ट बनाने तक पीस लेते हैं। और ये देखिए मैंने यहाँ पे खसखस यानी पॉपी सीड को अच्छे से ग्राइंड कर लिया है, एकदम फाइन पेस्ट बन के तैयार हो गया है। खसखस अपने में बहुत ही हेल्दी होता है हमारी एनर्जी को बढ़ाने के लिए, हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए। और अगर आपके शरीर में वीकनेस है तो आपको इसको ज़रूर कंज्यूम करना चाहिए। तो शरबत की तरह पियेंगे ना तो बहुत ही हेल्दी होगा आपके लिए और आपको बहुत बेनिफिट मिलने वाला है। तो यहाँ पे पेस्ट बन के तैयार हो गया है। अब इससे हम कंसनट्रेट कैसे बनाते हैं वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है पैन, इसमें डाल देंगे हम सारा खसखस यानी पॉपी सीड का पेस्ट। तो यहाँ पे सारे पेस्ट को मैंने निकाल लिया मिक्सी के जार में से, जितना नहीं निकल रहा था मैंने उसमें एक कप पानी ऐड कर दिया है, अच्छे से मिला के निकाल लेंगे। एक कप पानी डालने के बाद में इसको पहले अच्छे से मिला देते हैं ताकि जो खसखस है वो अच्छे से पानी में मिक्स हो जाए। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे अच्छे से मिला दिया है पानी के साथ में खसखस जो पेस्ट है वो अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें ऐड करेंगे हम बाकी के फ्लेवर। तो पहले हम इसमें ऐड कर देंगे मिठास के लिए चीनी। तो मैंने यहाँ पे लिया है एक कप चीनी, नाप से कहें सौ ग्राम चीनी है। अब चीनी को भी अच्छे से मिला देते हैं। चीनी को अच्छे से मिलाने के बाद में अपने कंसंट्रेट को फ्लेवर देने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है खुश का एसेंस, जो कि बहुत ही रिफ्रेशिंग होता है, बहुत बहुत टेस्टी होता है और शरबत में आप इसे यूज़ करेंगे तो बहुत ही अलग सा फ्लेवर देता है। लेकिन अगर आपके पास खुश का एसेंस ना हो तो आप इसकी जगह पे अपना मन चाहा कोई भी फ्लेवर ऐड कर सकते हैं। तो इसका मैं आधा चम्मच डाल दूँगी। मार्केट में आपको ये जो फ्लेवर है, खुश का जो फ्लेवर है, आराम से मिल जाएगा। अगर ना मिले तो आप इसे ऑनलाइन ही परचेज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे इसका आधी चम्मच डाल दिया है। अब कंसनट्रेट को स्टोर करने के लिए इसका टेस्ट ख़राब ना हो, उसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है आधे चम्मच वाइट विनेगर। इससे जो कंसनट्रेट का टेस्ट है वो लंबे समय तक एक समान रहता है। अब कंसनट्रेट को इधर मार्केट से लुक देने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है ग्रीन फ़ूड कलर, इसका हम दो ड्रॉप डाल देंगे। लेकिन कलर डालना टोटली ऑप्शनल है, नहीं डालना चाहते हैं आप स्किप भी कर सकते हैं। तो आप सभी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे सभी चीज़ों को एक समान कर दिया है, मिक्स कर दिया है। अब इसको हम गैस पे रख के पकाएंगे। चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पे देखिए मैंने गैस को ऑन कर दिया है। पहले इसको हमें हाई फ्लेम में पकाना है ताकि इसमें अच्छा से उबाल आ जाए। फिर हम इसमें एक स्टेप और करेंगे, उसके लिए आप वीडियो स्किप मत करिएगा, पूरा देखिएगा। तो अच्छे से हाई फ्लेम पे बॉईल कर लेते हैं। और यहाँ पे हाई फ्लेम पे लगातार चलाते हुए कंसनट्रेट को मैंने अच्छे से पका लिया है। अभी आप देख सकते हैं कंसनट्रेट इसमें बॉयल आना शुरू हो गया है। जब पहले आपको बॉयल दिखे ना, फिर आप क्या करिएगा, गैस की फ्लेम को मीडियम कर दीजिएगा। पहले इसको मैंने हाई फ्लेम पे पकाया था। अब इसमें ऐड करेंगे हम थोड़ा सा पानी, लगभग दो बड़े चम्मच। मोस्टली हम अपने कंसनट्रेट को शॉक दे रहे हैं। शॉक देने से क्या होता है, इसमें चीनी क्रिस्टल नहीं बनेंगे, तो ये करना बहुत ज़रूरी है। अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और चार से पाँच मिनट के लिए और पकाएंगे, जब तक इसमें ढेर सारा झाग ना बनना शुरू हो जाए।
तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे चार से पाँच मिनट के कंसनट्रेट को अच्छे से पका लिया है। इतना पकाने के बाद में देखिए, आपको बहुत ज़्यादा झाग दिख रहा होगा। जब आपको इस तरह झाग दिखने लगे ना, समझ जाइए कंसनट्रेट बन के तैयार हो गया है। और पका देंगे, ठंडा होने में इसमें चीनी क्रिस्टल बन जाएँगे। तो यहाँ मैंने गैस को ऑफ़ कर दिया है। तो ये हमारा बहुत बहुत हेल्दी, टेस्टी खसखस का जो कंसनट्रेट है बन के तैयार हो गया है, एक बहुत अच्छे से खुशके फ्लेवर के साथ में। ये देखिए, आप चेक करना चाहें तो इस तरह से उंगली बीच में रब कर लीजिए। हल्का चिपचिपाहट लग रहा है ना, समझ जाइए बन के तैयार हो गया है। अब इसको हम क्या करेंगे, ऐसे ही छोड़ देंगे पैन में ठंडा होने के लिए। फिर इसको आप स्टोर कर लीजिए फ्रिज में आराम से चार से पाँच महीने तक के लिए, ख़राब नहीं होगा। आप इसे दूध में डाल के बना के यूज़ कर लीजिए, पानी में यूज़ कर लीजिए। तो ये बन के तैयार हो गया है। अब अपने शरबत को भी चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, शरबत को मैंने फिर से एक घंटे बाद निकाल लिया है, अच्छे से चिल्ड हो गया है। तो अब हम बनाएंगे इससे शरबत। लेकिन आप चाहें इसको ऐसे पी सकते हैं या ऐसे, बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है। लेकिन पीने से पहले जो पंखुड़ियाँ हैं रोज़ की, इसको निकाल देंगे। हम इसको छानेंगे नहीं, छानेंगे तो क्या होगा, केसर के धागे वो भी निकल जाएंगे। तो बस हम पंखुड़ियों को अलग कर देंगे। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे सारी पंखुड़ियों को अलग कर दिया है, केसर को ऐसे छोड़ दिया है। तो ये हमारा बहुत बहुत हेल्दी टेस्टी शरबत बनके तैयार हो गया है। तो पहले हम शरबत को हेल्दी बनाने के लिए इसमें ऐड कर देंगे सब्जा के बीज। तो मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच सब्जा को 10 मिनट के लिए पानी में सोक कर लिया था, इसको डाल देंगे। दो बड़े चम्मच डाल देते हैं। इससे शरबत बहुत ही हेल्दी बन जाता है। लेकिन अगर आपके पास ये ना हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे हम शरबत को बहुत ही हेल्दी रिफ्रेशिंग बनाने के लिए दो बड़े चम्मच खसखस का सिरप। ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। तो अभी मैंने दो बड़े चम्मच डाल दिए हैं, ज़रूरत पड़ेगी तो और ऐड कर देंगे, अच्छे से मिला देते हैं। और ये देखिए, मैंने यहाँ पे इसको अच्छे से मिला दिया है। मैंने यहाँ पे चार बड़े चम्मच डाल दिए थे, दो पहले डाला था, दो बाद में ऐड कर दिया था क्योंकि फ्लेवर कम आ रहा था। तो यहाँ पे हमारा ठंडा ठंडा रिफ्रेशिंग खसखस का जो शरबत है बनके तैयार हो गया है। अब शरबत को और भी ठंडा करने के लिए मैंने यहाँ पे लिए थोड़े से आइस क्यूब, इसको डाल देंगे। गर्मी के मौसम जितना ठंडा पिए उतना कम ही होता है, लेकिन आइस क्यूब आप सर्व करने से पहले ही ऐड करिएगा ताकि जो आइस क्यूब है वो मेल्ट ना हो, नहीं तो शरबत जो हमारा फीका हो जाएगा। तो ये देखिए हमारा तैयार है बहुत बहुत रिफ्रेशिंग ठंडा ठंडा खसखस का शरबत। अब इसको हम सर्व कर लेते हैं। इस तपती हुई गर्मी में अगर आपको इस तरह से ठंडा ठंडा शरबत मिल जाए पीने को, जो कि हेल्दी हो, टेस्टी हो, तो क्या बात है। शरबत बना के फ्रिज में रख लीजिए, तीन से चार दिन ख़राब नहीं होता है। कंसनट्रेट बना के रख लीजिए, चार से पाँच महीने ख़राब नहीं होगा। इतनी आसान, इतनी टेस्टी रेसिपी है, तो ज़रूर ट्राई करिएगा। शरबत को सर्व करने के बाद में इसमें डाल देंगे हम लास्ट में एक एक आइस क्यूब, ताकि हमारा शरबत और टेस्टी और ठंडा ठंडा हो जाए। गर्मी के मौसम में इतना हेल्दी टेस्टी शरबत पीने को मिल जाए तो क्या बात है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की ये हेल्दी टेस्टी शरबत की वीडियो बहुत पसंद आई होगी। मस्ट ट्राई रेसिपी है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं ऐसी हेल्दी टेस्टी यूनिक रेसिपी के साथ में। अभी के लिए take care and bye bye.
आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, तो प्लीज़ फॉलो करिएगा। अभी के लिए धन्यवाद। Thanks to watch Priyanka kitchen zone.